Hello students, welcome to Teacher Education platform. Hope you all are well. This is Nisha. आज हम साइंस का नया चैप्टर गति स्टार्ट करेंगे, सो कीप लर्निंग। तो गति में जैसे कि हम आज क्या-क्या पढ़ेंगे, गति पढ़ेंगे, गति के प्रकार पढ़ेंगे, गति के नियम पढ़ेंगे, चाल पढ़ेंगे, बल पढ़ेंगे और बल के प्रकार। ठीक है, तो पहला हमारा टॉपिक क्या है, गति। गति किसे कहते हैं? तो लिखा क्या है, जब पिंड या वस्तु, ध्यान दीजिए, फ्रेम और समय के संबंध में अपनी स्थिति बदलती हैं तो पिंड किसमें है, गति में है। तो चलिए इसे समझते हैं। मान लेते हैं कि कोई एक ये इंसान है, ये एक बजे इस जगह पर है और दो बजे वो यहाँ से यहाँ आ गया। ठीक है, यानी कि टाइम के बदलने पे, समय के बदलने पे ये इंसान अपनी स्थिति बदल लिया, यहाँ से यहाँ चला आया। इसे कहेंगे कि समय के सापेक्ष में ये अपनी स्थिति बदल रहा है तो ये गति में है। ये तो हो गई समय की बात। अब फ्रेम की बात सुनते हैं। जैसे मान लो कि ये एक इंसान है ए और ये दूसरा इंसान है बी। ए विराम है और बी चल रहा है इधर की ओर। ठीक है, तो हम कहेंगे कि ए के सापेक्ष में बी चल रहा है, यानी कि चल रहा है तो यहाँ हो सकता है अभी यहाँ हो और दो सेकंड बाद यहाँ आ जाए, तीन सेकंड बाद यहाँ। ए के सापेक्ष में बी अपनी स्थिति बार बार बदल रहा है तो बी किसमें है, गति में है। ठीक है, तो ये इसका मतलब क्या होता है कि ए के सापेक्ष यानी कि इसके फ्रेम में ये चल रहा है या बी के फ्रेम में ए रुका हुआ है। तो चाहे इंसान के फ्रेम में कि एक रुका हुआ है एक चल रहा है तो कहेंगे कि रुके हुए के सापेक्ष चलने वाले की स्थिति में परिवर्तन हो रहा है, या अगर जो रुका है तो कहेंगे चलने वाले के सापेक्ष चल रहा है तो उसकी स्थिति बदल रही तो उसे लगेगा कि रुका हुआ, रुके हुए की स्थिति बदल रही है। या गाड़ी के सापेक्ष में इंसान की स्थिति या इंसान के सापेक्ष में गाड़ी की स्थिति, यानी कि यही क्या कहलाता है, फ्रेम। तो अगर वो फ्रेम और समय के संबंध में अपनी स्थिति बदल रहा है तो उस चीज को हम क्या कहेंगे, वो किसमें है, गति में है। अब गति कितनी तरह, कितने आयाम में होती है, एक विमी होती है, दो विमी होती है, तीन विमी होती है। तो चलिए देखते हैं कि ये क्या होता है। एक विमी गति वो गति होती है जो सरल रेखा में गतिशील होती है, यानी कि जो बिल्कुल सरल रेखा में चले। तो जैसे कि यहाँ हमने उदाहरण ले रखा है रेलगाड़ी की गति। रेलगाड़ी क्या होती है, एक पटरी पे बहुत सीधा सीधा से चलती है, तो उसे कहते हैं एक विमीय गति या सरल रेखा में गति। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा द्विविमी गति। द्विविमी गति एक समतल पर होने वाली गति जिसमें एक्स अक्ष भी हो और वाई अक्ष भी हो, यानी कि ये दो विमा में जो चीज गति करती है उसे कहते हैं द्विविमी गति। उदाहरण के लिए यहाँ लिखा हुआ है डेस्क की सतह पर चलती चींटी।
तो हमने ये डेस्क मान लिया, ये इसका पैर है, ठीक है, तो ये डेस्क है, इस पे चींटी चल रही है। तो चींटी कुछ इस तरह से अगर चल रही है तो देखिए कि वो इस डायरेक्शन में भी बढ़ रही है और इधर ऊपर भी चल रही है, यानी कि एक्स एक्सिस पे भी चल रही है और वाई एक्सिस पे भी चल रही है। तो ये क्या हो गया, द्विविमीय गति, यानी कि जहां पे हम एक्स अक्ष और वाई अक्ष दोनों पे चले वो क्या कहलाती है, द्विविमीय गति। नेक्स्ट है हमारा त्रिविमीय गति। अंतरिक्ष में गति को त्रिविमीय गति कहते हैं। यहाँ हमने उदाहरण के लिए क्या लिया, एक कमरे में कीड़े की गति। तो एक कमरा क्या होता है हमारा, एक घन जैसा होता है, क्यूब जैसा होता है। तो क्यूब में क्या होता है, घन में लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई। अब आप अपने कमरे को जहां आप बैठ के अभी पढ़ रहे हैं वही इमेजिन कर लीजिए कि एक साइड आपका लंबाई हो गया, एक साइड चौड़ाई, और कमरे की जो ऊंचाई है वो ऊंचाई। तो ये तीन डायरेक्शन में होता है, एक्स भी होता है, वाई भी होता है और जेड भी। तो जो इन तीन डायरेक्शन में गति करे उसे कहते हैं त्रिविमीय गति। तो एक कमरे में अगर एक कोई कीड़ा उड़ रहा है, लाइक ये कमरा है, ये उड़ रहा है, तो वो लंबाई भी चल रहा है, चौड़ाई भी, और उड़ रहा है तो ऊंचाई भी चल रहा है, तो इसे कहेंगे त्रिविमीय गति। अब गति के प्रकार पे आते हैं। गति के प्रकार कितने होते हैं? पहला है सरल रेखीय गति। तो सरल रेखीय गति क्या होती है? अभी हमने बताया कि जो एक विमीय गति क्या कहलाती है, सरल रेखीय गति, यानी कि जो एक सरल रेखा में चले। तो जब कोई वस्तु सरल रेखा में गति करती है तो वस्तु की गति को सरल रेखीय गति कहते हैं। उदाहरण के लिए हमने बताया सड़क पर एक कार की गति। अब एक रोड है, ऐसे स्ट्रेट ही तो होती है रोड, ऐसा थोड़ी कि सर्कुलर रोड होती है, स्ट्रेट ऐसे रोड होती है, तो गाड़ी इस पे रोड पे चल रही है, तो ये क्या हो गई, सरल रेखीय गति। ठीक है, अगला है हमारा वृत्तीय गति। वृत्ताकार गति किसी वृत्त की परिधि के साथ किसी वस्तु की गति या वृत्ता वृत्ताकार पथ के साथ घूमना है। क्या क्या लिखा है, किसी वृत्त की परिधि, हमने मान लिया कि ये एक वृत्त है, वृत्त है, इसकी परिधि पे जो भी गति हम कर रहे हैं इसी को कहते हैं वृत्ताकार गति। होप आपके ये समझ में आया होगा। किसी भी वृत्त के परिधि पे जो गति होती है वस्तु की वही कहलाती है वृत्ताकार गति। जैसे कि उदाहरण में हमने लिखा है सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की गति। तो क्या होता है, यहाँ सूर्य होता है, यहाँ पृथ्वी, ये पृथ्वी इसके चारों ओर ऐसे गति करती रहती है, करती रहती है, तो यही क्या हो गया, वृत्ताकार गति। अगला हमारा घूर्णन गति। घूर्णन गति क्या होता है, घूर्णन गति गति को एक निश्चित कक्षा में एक वृत्ताकार पथ के चारों ओर किसी वस्तु के गति के रूप में परिभाषित किया जा सकता है। देखो घूर्णन गति क्या होता है कि वो वृत्ताकार तो होती है लेकिन किसी एक पॉइंट पे, किसी एक बिंदु पे ही वो घूमती है, ऐसे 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 ऐसे। तो जैसे आप लोगों ने पहिया देखा होगा साइकिल का, मोटर गाड़ी का, किसी का भी, तो पहिया क्या होता है, यहाँ पे एक ऐसे पॉइंट होता है, यहाँ बहुत सारी ऐसे तीलियां निकली होती हैं, इसी पॉइंट के अराउंड ही ये घूमता रहता है, घूमता रहता है, इसी को कहते हैं घूर्णन गति।
अगला हमारा है दोलन गति। दोलन गति क्या है? दोलन से ही हम लोग समझ रहे हैं कि वो गति जो दोलन करता हो, जैसे कि यानी कि टू एंड फ्रो मोशन जिसे कहते हैं, या आगे और पीछे की गति। तो दोलन गति को अपने निश्चित स्थिति के बारे में पिंड की आगे और पीछे की गति, जैसे अगर हम बात करें कि हमने एक स्प्रिंग को यहाँ से फिक्स कर दिया, यहाँ से बाँध दिया और यहाँ से पकड़ के ऐसे खींचा तो क्या होगा स्प्रिंग, और जैसे ही खींच के छोड़ा तो स्प्रिंग इधर भी आएगी वापस इधर, यानी कि ऐसे ऐसे गति करेगी। तो नाम से ही लग रहा है दोलन वाली गति, यानी कि इधर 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 बार बार आती जाती हो, इसी को कहते हैं दोलन गति, ठीक है। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है उदाहरण उसके कंपित तार, कोई तार है जैसे गिटार वगैरह में उसको हमने छेड़ दिया तो वो थोड़ी देर तक ऐसे ऐसे वाइब्रेट की फिर रुक गई। या झूले का झुलाना, तो झूले को भी हम अगर यहाँ पे यहाँ बंधा होता है, यहाँ से खींचे छोड़े तो झूला आगे गया फिर पीछे आया, फिर आगे गया फिर पीछे आया, तो ये सारी गति आगे और पीछे की गति क्या कहलाती है, दोलन गति। अब अगला हमारा है गति के नियम। तो ये हम लोग बहुत समझ जाओ चाइल्डहुड ही कहा जाएगा, क्लास सिक्स से ही पढ़ते चले आ रहे हैं न्यूटन के गति के बारे में। तो न्यूटन के गति के तीन नियम होते हैं। पहला नियम क्या होता है कि अगर कोई चीज रुकी हुई है तो वो तब तक रुकी रहेगी जब तक हम उस पर कोई बल लगा करके वहाँ से ना हटा दें, या अगर कोई चीज चल रही है तो तब तक चलेगी जब तक हम उसको बल लगा करके रोके नहीं। तो यही कहलाता है पहला नियम। सोचिए जैसे अगर कोई बुक है वो किसी मेज पर रखी है तो वो क्या अपने आप से ही वहाँ से उड़ के चलने लगेगी? नहीं, वो रखी है तो वो रखी ही रहेगी जब तक हम खुद जा करके उस बुक को उठाए ना, और उठाना क्या हो गया, बल, ठीक है। या अगर कोई गाड़ी चल रही है तो वो तब तक चलेगी, वो तो चलती ही रहेगी ना, तो जब तक हम उस पर कोई ब्रेक ना लगाएँ। ब्रेक क्या हो गया, बल। तो यानी कि रुकी हुई चीज या चलती हुई चीज तब तक उसी स्थिति में रहेगी जब तक हम उस पर कोई भी बल ना लगाएँ। यही न्यूटन का पहला नियम है। दूसरा नियम होता है कि किसी पिंड के संवेग के परिवर्तन की दर सीधे लगाए गए बाहरी बल के समानुपाती होती है, और हम लोगों ने ये पढ़ा है F is equal to M A. Third क्या है, न्यूटन की गति का तीसरा नियम, जिसे हम लोग बहुत अच्छे से जानते हैं, क्रिया प्रतिक्रिया नियम। यानी कि ये बताता है कि प्रत्येक क्रिया के बराबर और विपरीत प्रतिक्रिया होती है, यानी कि जो भी हम काम कर रहे हैं उसी जितना भी हम काम कर रहे हैं या जितना फोर्स लगा रहे हैं उसी के अपोजिट में, विरोध में उतने ही परिमाण का एक फोर्स हमारे पे भी लगेगा, लेकिन बस दिशा क्या होगी, उल्ट अलग होगी, अपोजिट होगी। तो जैसे कि यहाँ हमने क्या लिखा है, एक तैराक जब अपने हाथों से पानी को पीछे धकेल कर क्रिया करता है, धकेला हुआ पानी तैराक को उतनी ही प्रतिक्रिया से आगे की ओर ढकेल देता है। ये हम लोग इमेजिन कर सकते हैं कि जब भी कोई स्विमिंग करते हैं तो हम क्या करते हैं, हाथ पैर से पानी को पीछे ढकेलते हैं, तो पानी क्या करता है, वही प्रतिक्रिया बल लगा के हमें आगे ढकेल देता है। ये होता है तीसरा नियम।
अब हमारी टॉपिक है चाल। तो चाल क्या होती है? किसी वस्तु द्वारा एकांक समय में तय की गई दूरी को चाल कहते हैं। यानी कि कोई भी चीज कितने समय में कितनी दूर गई, उनका जो अनुपात होता है वही कहलाता है चाल। ठीक है, फॉर्मूला हम लोग जानते हैं, चाल बराबर दूरी बटे समय। और चाल का मात्रक क्या होता है? देखो दूरी का मात्रक होता है मीटर और समय का सेकंड, तो इसे हम क्या लिख सकते हैं? मीटर पर सेकंड। उदाहरण के लिए अब हम देखें कि कोई कार है जो 30 सेकंड में 180 मीटर की दूरी तय करती है, तो उसकी चाल क्या होगी? हम लोग जानते हैं चाल बराबर दूरी बटे समय। दूरी कितनी है? 180 मीटर, तो हमने यहाँ लगा दिया 180। समय दे रखा है 30 सेकंड, तो हमने यहाँ लिख दिया 30 सेकंड। जब 180 को हम 30 से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा? 0 से 0 गया और 3 सिक्स एटीन, आंसर कितना है? 6 मीटर पर सेकंड। ठीक है, अगला हमारा है बल। बल क्या होता है? अगर आप नॉर्मल देखिए तो आ, क्या होता है कि हम किसी भी चीज पे जब बल लगाते हैं तो उसकी स्थिति में क्या होता है, जैसे अगर हम दरवाजा खोल रहे हैं तो बल लगा रहे हैं तो क्या हो रहा है, दरवाजा बंद था तो खुल गया, खुला है और बल लगा रहे हैं तो बंद हो जा रहा है। ठीक है, या कोई चीज अगर हम उठा रहे हैं या रख रहे हैं तो वो सब क्या होता है, बल। तो क्या है बल? वो बाह्य कारक है जो किसी वस्तु पर लगाए जाने से वस्तु की स्थिति में क्या हो जाए, परिवर्तन हो जाए। ठीक है, जैसे मेज पर रखी पुस्तक को उठाना, चलती गाड़ी को ब्रेक लगा के रोकना, दरवाजा खोलना और बंद करना इत्यादि। अब बल के कुछ प्रकार होते हैं, जैसे पहला है पेशीय बल। नाम से ही लग रहा है कि हमारी पेशी, मांसपेशियां जो होती हैं वो जो काम करे वही कहलाता है पेशी बल। तो जब कोई बल हमारी भुजाओं या टांगों जैसी मांसपेशियों के प्रयोग द्वारा लगाया जाता है, यानी कि हमारी ही बॉडी का यूज करके हम लगाते हैं बल, उसे ही हम कहते हैं पेशी बल। उदाहरण के लिए यहाँ लिखा हुआ है, यदि आप एक ईंट को जमीन से उठाते हैं तो उसकी मांसपेशियां, तो आपकी मांसपेशियां इसे उठाने का काम करती हैं, इसलिए यहाँ मांसपेशियों का बल बाजुओं द्वारा लगाया जाता है। तो हम जब भी कोई ईंट उठाते हैं तो अपने शोल्डर से ही उठाते हैं, बाजुओं से ही उठाते हैं, इसलिए इस बल को क्या कहा जाएगा, पेशी बल। नेक्स्ट है हमारा गुरुत्वाकर्षण बल। क्या है? गुरुत्वाकर्षण बल को आकर्षण बल के रूप में वर्णित किया जाएगा, यानी कि गुरुत्वाकर्षण बल क्या होता है, एक आकर्षण बल होता है। ब्रह्मांड में हर द्रव्यमान वाली चीजें अब दूसरे द्रव्यमान वाली चीजों को अपनी तरफ आकर्षित करती हैं और यही क्या कहलाता है, गुरुत्वाकर्षण बल। तो हम मान ले रहे हैं कि ये द्रव्यमान m1 है और इसका द्रव्यमान m2 और इन दोनों के बीच की जो दूरी है वो r है। तो हम लोग फॉर्मूला जानते हैं गुरुत्वाकर्षण बल F का, G M one M two upon R square.
अब बात करते हैं चुंबकीय बल। अभी देखिए गुरुत्वाकर्षण बल सिर्फ और सिर्फ आकर्षण बल था, ठीक है, लेकिन चुंबकीय बल आकर्षण भी होता है और प्रतिकर्षण भी होता है। कैसे? देखिए चुंबक में क्या होते हैं, एक नॉर्थ पोल होता है, एक साउथ पोल होता है। जब एक चुंबक के पास हम दूसरा चुंबक लाएं और इस तरह लाएं कि इसके इधर नॉर्थ हो और इधर साउथ हो, तो इन दोनों के आमने सामने क्या है, साउथ और नॉर्थ, तो ये करेंगे आकर्षण। और अगर हम एक चुंबक की नॉर्थ साउथ है और इसके पास एक और चुंबक लाएं, लेकिन इस बार पोल बदल दिए, यहाँ साउथ यहाँ नॉर्थ, तो सेम सेम पोल क्या होते हैं, प्रतिकर्षण बल करते हैं, लगाते हैं। तो ये बल चुंबकों को एक दूसरे को आकर्षित या प्रतिकर्षित करने का कारण बनता है। चुंबकीय बल के बहुत सारे उदाहरण हैं, जैसे कंपास है, मोटर है, चुंबक है, ये सारे। विद्युत बल क्या होता है, किन्हीं किन्हीं दो आवेशित पिंडों के बीच प्रतिकर्षण या आकर्षण अन्योन्य क्रियाओं को विद्युत बल कहते हैं। तो कोई भी जो हमारे पिंडों के बीच आकर्षण या प्रतिकर्षण आवेशित पिंड, ठीक है, तो अगर हम मान लीजिए दो पिंड है, एक पे जो हमारा आवेश है प्लस क्यू है और एक पे दूसरे पे भी प्लस क्यू है, तो जैसे चुंबक होता है कि सेम सेम पोल एक दूसरे को प्रतिकर्षण करते हैं, वैसे ही आवेश भी सेम सेम एक दूसरे को प्रतिकर्षण करेंगे। लेकिन अगर एक माइनस चार्ज है और एक प्लस चार्ज है तो ये दोनों एक दूसरे पे आकर्षण बल लगाएंगे और इन्हीं के इस इंटरैक्शन को, इस अन्योन्य क्रिया को ही हम क्या कहते हैं, विद्युत बल कहते हैं। अब बात आती है घर्षण बल की। तो घर्षण बल क्या होता है? घर्षण बल दो सतह, एक मिनट, हम्म, घर्षण बल दो सतह द्वारा उत्पन्न बल है जो एक दूसरे के संपर्क में आते हैं और फिसलते हैं, ठीक है। तो याद रखिए हमेशा कि घर्षण बल क्या होता है, सरफेस टू सरफेस या ग्राउंड टू ग्राउंड या आ, सतह से सतह के बीच का बल है, ठीक है। तो देखिए एक ये सतह है, एक ये सतह, इन दोनों के बीच में जो बल लगता है इसे ही हम कहते हैं घर्षण बल। एक चीज हमेशा याद रखिएगा, हम लोग बचपन से ये पढ़ते आते हैं कि घर्षण बल हमेशा हम जिस दिशा में चलते हैं उसके विपरीत दिशा में लगता है, हमेशा हम लोग ये पढ़े हैं, ठीक है, ये बचपन से पढ़ते आते हैं। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये सिर्फ गलत फहमी है कि हम जिस दिशा में चल रहे हैं उसके विपरीत दिशा में चलता है। आइए हम समझाते हैं। जैसे कि ये एक रोड है, इस पर एक इंसान चल रहा है, ठीक है, चल रहे हैं, तो जब हम आगे बढ़ते हैं तो हम क्या करते हैं, देखा जाए तो पैर से जमीन को हम पैर से क्या करते हैं, पीछे फेंकते हैं, ठीक है। हमने अभी यहाँ क्या बताया, ये घर्षण बल सरफेस और सरफेस यानी कि ग्राउंड और ग्राउंड यानी कि सतह और सतह के बीच का बल होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हम तो इस डायरेक्शन में बढ़ रहे हैं, लेकिन हमारा जूता क्या करता है, रोड को पीछे ढकेलता है। तो जूता हमारा रोड को पीछे ढकेल रहा है, तो घर्षण बल कहाँ लगेगा, ये सतह सतह के बीच के विपरीत दिशा में। तो हम जब रोड को पीछे ढकेल रहे हैं तो घर्षण बल आगे लगेगा, यानी कि हम भी आगे जा रहे हैं और घर्षण बल भी आगे जा रहा है। तो हम लोग जो बचपन से पढ़ते हैं कि घर्षण बल हमेशा हमारे दिशा के अपोजिट डायरेक्शन में होता है, ये गलत होता है। हमें सिर्फ ये याद रखना चाहिए, ये भूल जाना चाहिए कि ये हम जिस डायरेक्शन में मोशन करते हैं उसके अपोजिट। हमें सिर्फ ये याद रखना चाहिए कि ये सतह, दो सतह के बीच या ग्राउंड टू ग्राउंड या सरफेस टू सरफेस के बीच का बल है, ठीक है। अगर आप ये याद रखेंगे तो आपके दिमाग में बहुत अच्छे से बैठेगा। अब इसके कुछ एग्जाम्पल्स है, जैसे चलती गाड़ी को रोकने के लिए हम ब्रेक लगाते हैं, ठीक है। घर्षण बल में क्या होता है कि जब हम चलती गाड़ी पे ब्रेक लगाते हैं तो वहां पर आ, क्या होता है कि ब्रेक लगाने से आ, एक मिनट जस्ट, हाँ, अब ये जैसे एक चलती गाड़ी इस डायरेक्शन में चल रही है, हमने ब्रेक लगाया तो सरफेस पे और कार पे एक फ्रिक्शन आएगा और इस फ्रिक्शन की वजह से क्या होगा कि यहाँ पे गाड़ी हमारी जीरो वेलोसिटी की तरफ टेंड करेगी और हम क्या हो जाएंगे, रुक जाएंगे। स्केटिंग में भी यूज होता है, सड़क पर चलना, जैसे अभी हमने ये बताया कि सड़क पर चलने पे भी फ्रिक्शन का काम होता है। नोटबुक नोटबुक और ब्लैक बोर्ड पर लिखना, जैसे ही हम अपने पेन के टिप को किसी भी पेज पे या चौक के टिप को किसी ब्लैक बोर्ड पे लगाते हैं तो वहां घर्षण बल शुरू हो जाता है। वायुयान को उड़ाने में वहां पे एयर फ्रिक्शन मतलब हवा का घर्षण एक स्टार्ट हो जाता है। दीवार में कील ठोकना, बगीचे की स्लाइड पर फिसलना, ये सारे क्या होते हैं, घर्षण बल के ही डेली लाइफ के उदाहरण है। अगर क्या हो कि स्लाइड पर फिसलना जो बागीचे की होता है, अगर वहां पे घर्षण बल ना हो तो जो स्लाइडर होता है वो पहिया होता है, तो बहुत तेजी से वो आगे चलने लगेगा और हमें चोट लग सकती है, इसलिए वहां घर्षण बल बहुत अच्छा रोल निभाता है, ठीक है। आपकी क्लास आज यही गति की खत्म होती है। I hope आप लोगों के समझ में सब आया होगा। अगर किसी को कोई भी कंफ्यूजन हो तो वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में कॉन्टैक्ट नंबर है, उनसे कॉन्टैक्ट कर लें। Thank you.